Dehradun के ऐतिहासिक परेड ग्राउंड में 16 दिसंबर को कांग्रेस के पूर्व राष्ट्रीय अध्यक्ष राहुल गांधी की रैली आयोजित होने जा रही है। तो वहीं 15 दिसंबर को बीजेपी ने भी सैनिक सम्मान समारोह का आयोजन किया। कितनी अलग होगी कांग्रेस की सम्मान रैली और क्या मायने होंगे इस रैली के, इसी को लेकर उत्तराखंड स्क्रीनिंग कमेटी के अध्यक्ष Avinash Pandey से A1TV संवाददाता ज्योति सिंह ने की खास बातचीत।
हमारे साथ यहाँ पर बातचीत करने के लिए मौजूद है उत्तराखंड स्क्रीन कमेटी के chairperson Avinash Pandey sir. A1 TV पर बहुत बहुत स्वागत है आपका। सर, अगर हम रैली की बात करें, सम्मान रैली की, तो 15 दिसंबर को भाजपा ने भी रैली करी है और 16 दिसंबर को कांग्रेस भी सम्मान रैली करने जा रही है। कांग्रेस की रैली किन मायनों से कितनी अलग रहेगी भाजपा की रैली से?
देखिए, मैं आपको बतला दूँ कि सोलह दिसंबर की रैली जिसे माननीय राहुल गांधी जी आके संबोधन कर रहे हैं, यह आयोजन पूरे हिंदुस्तान में कांग्रेस की ओर से पिछले एक माह से विभिन्न राज्यों में अलग अलग कार्यक्रमों के माध्यम से, फोटो एग्जीबिशन के माध्यम से लोगों को स्मरण दिलाने के लिए और आने वाली पीढ़ी को इसकी जानकारी देने के लिए कि किस प्रकार हिंदुस्तान के नेतृत्व में, श्रीमती इंदिरा गांधी जी के नेतृत्व में हमारी फौज ने बांग्लादेश पर, पाकिस्तान पर विजय हासिल की थी, उस समय का पाकिस्तान। और ये बात इतिहास के पन्ने में सिर्फ हिंदुस्तान के लिए नहीं बल्कि पूरे विश्व को इस जीत के माध्यम से बिना किसी को भनक लगते हुए जिस प्रकार से ये लड़ाई लड़ी गई, उसमें पूरे विश्व को एक संदेश दिया कि भारत एक महाशक्ति के रूप में उभर ही नहीं रहा बल्कि उभर चुका है। और निश्चित रूप से ये देश के लिए एक बहुत गौरव की बात है और इस गौरव का और इस विजय का सम्मान करना हर एक भारतीय नागरिक का कर्तव्य है। कांग्रेस अपने कर्तव्य को और अपनी उपलब्धि को, उन नौजवानों के बलिदान को सम्मान देते हुए और साथ ही साथ विशेष रूप से उत्तराखंड में होने जा रहा है ये ऑल इंडिया कल्मिनेशन, इसका उद्देश्य आने वाली पीढ़ी को अवगत तो कराना है ही, लेकिन उन लाखों हमारे नौजवान साथी जो उन्होंने अपने प्राणों की आहुति दी, शहीद हुए, और साथ ही साथ आने वाले समय में यहाँ के उन नौजवानों का सम्मान करना है जो आज भी डटकर सीमा पर, भारत की सीमा पर डटे हुए हैं। और जिसमें उत्तराखंड का मैं निश्चित रूप से कहूँगा कि उत्तराखंड ने हमेशा बहादुरी के साथ भारतीय सेना में भाग लेते हुए पूरे देश की का सिरमौर बन के रहे हैं।
क्या कांग्रेस इस सम्मान रैली के जरिए पूर्व सैनिकों को साधने की कोशिश करेगी?
निश्चित रूप से कांग्रेस ने पूर्व सैनिकों की जो भी मांगे थी उसके प्रति बहुत स्पष्ट रूप से सतत अपना समर्थन जाहिर किया है, चाहे वो वन मैन वन पोस्ट हो या इसके अलावा सैनिकों को देने वाली सुविधाएँ हों या सैनिकों के अंतर्गत उनके प्रशासन के अंदर में राजनीतिक किसी प्रकार की दखलंदाजी ना हो।
तो कांग्रेस अपने मुद्दों पर, अपने सिद्धांतों पर हमेशा स्पष्ट रही है। और जैसा आपने पूछा कि क्या उनके मांगों के ऊपर में, तो कांग्रेस निश्चित रूप से देश के हर सैनिक के साथ जो तिरंगा लेकर हमारे सीमा पर खड़ा है, कांग्रेस का हर एक कार्यकर्ता हर एक सैनिक का के साथ और उनके परिवार के साथ खड़ा है।
उत्तराखंड सरकार का ये कहना है कि राहुल गांधी अपनी हर रैली में केंद्र सरकार से जवाब मांगते हैं और अब उत्तराखंड में आएँगे तो उत्तराखंड सरकार से भी जवाब मांगेंगे। तो अब उनका सवाल राहुल गांधी से है कि क्या वो ब्यौरा देंगे कि 2004 से लेकर 7 तक और फिर उसके बाद 7 से लेकर 14 तक दिल्ली में और उत्तराखंड में उन्होंने कितने कार्य किए हैं विकास को लेकर?
देखिए, उसके बारे में बहुत जाहिर है, यूपीए सरकार की उपलब्धियाँ, मैं समझता हूँ कि आज भी जो एनडीए सरकार के माध्यम से सम्माननीय प्रधानमंत्री जी जिसका श्रेय लेने की कोशिश कर रहे हैं, चेष्टा कर रहे हैं, अगर आप देखें तो जितने भी अधिकांश जो प्रकल्प हैं, प्रोजेक्ट हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर संबंधित, विकास से संबंधित, उनकी अगर नींव अगर आप देखें, उसकी शुरुआत अगर आप देखें, तो ये कांग्रेस के जिस कार्यकाल की आप बात कर रहे हैं उस कार्यकाल में ही हुआ गया। मार्केटिंग अगर अच्छी हो और मार्केटिंग के माध्यम से दूसरे का किया हुआ श्रेय भी किस प्रकार से लिया जाता है, तो उसकी जीती जाती मिसाल है आज की हमारी केंद्रीय सरकार। और जहाँ तक बात रही कि राहुल गांधी जी के प्रश्न की, तो राहुल गांधी जी को पूरा अधिकार है एक सक्षम और प्रबल विपक्ष के नाते कि सरकार से हर चीज़ का प्रश्न पूछें, जनता के हित में, लोकतंत्र के हित में और पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी के हित में। तो राहुल गांधी जी का बेबाक तरीके से हमेशा माननीय प्रधानमंत्री जी से प्रश्न पूछना, ये एक मजबूत लोकतंत्र की निशानी है, ना कि किसी व्यक्तिगत बैरभाव की।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बातचीत करने के लिए। तो मेरे साथ यहाँ पर जुड़े हुए थे स्क्रीनिंग कमेटी के चेयरमैन Avinash Pandey. Camera person Sunil के साथ में Jyoti Singh, A1TV news, Dehradun.